हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सभी लोग? तो मैं आकाश कुमार स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल Carewell Pharma में। तो हम देख रहे थे अपनी industrial pharmacy second B pharmacy seven semester और इसमें हमारी यूनिट फर्स्ट चल रही थी। तो यूनिट फर्स्ट में हमने जो अपने कुछ टॉपिक Cover कर लिए, जैसे इंट्रोडक्शन हो गया, जनरल कंसिडरेशन हो गई, ये सारी बातें हो गई। तो आपने नहीं देखी हो पुरानी वीडियो जाके आप जरूर से जो है चेकआउट कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको सारी की सारी लिंक मिल जाएंगी। अब बात करते हैं हम आप आज की वीडियो की। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे अपने दो मेन टॉपिक। पहले हमारी रहेगी pilot plant scale up technique के बारे में। तो इसके अंदर कुछ हमारे स्टेप्स आते हैं जो जनरल स्टेप हैं, उनके बारे में हम यहाँ पढ़ेंगे। Then हम यहाँ पर इसमें सेकंड टॉपिक Cover करेंगे pilot plant scale up consideration for solid, यानी कि सॉलिड के लिए हमको pilot plant scale up कैसे करनी पड़ेगी, ये सारी बात हम इस वीडियो में करेंगे। बाकी आप लोग जो अभी बोल रहे थे, मैं कमेंट्स वगैरह देख रहा था कि आप लोग चाहते हैं कि पहले की तरह या तो आपको पूरे चैप्टर वाइज या यूनिट वाइज आपको वीडियो मिले या लॉन्ग मिले जिसमें ज़्यादा टॉपिक हो। तो देखो अभी तो हमने ये लेक्चर वाइज शुरू कर दिया, तो इस यूनिट को हम ऐसे ही कराएंगे, लेकिन नेक्स्ट जो हम वीडियो बनाएंगे या नेक्स्ट यूनिट वगैरह की, उसमें ट्राई करेंगे आपको या तो चैप्टर वाइज मिल जाए या पूरी वन वीडियो यूनिट वगैरह मिल जाए, तो वो हम नेक्स्ट ट्राई करते हैं। चलिए तो यहाँ पे हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ समझते हैं step involve in scale up, यानी कि अगर आपको कोई चीज़ स्केल अप करनी होती है तो उसके लिए आपको क्या चीज़ करनी पड़ेगी। तो बहुत लोग ऐसे होंगे जो पहली बार देख रहे हैं अलग है, तो पहले मैं उनको थोड़ा सा स्केल अप के बारे में बता देता हूँ, या जो हमारी pilot plant scale up technique है वो एक्चुअल में क्या होती है। तो लेट करो कि आप लोग नए नए गए हो, किसी कंपनी में आपको गए हो और वहाँ कंपनी में आपको दिया गया कि आप डायरेक्टली जो है दस हज़ार टैबलेट्स आपको बनानी है, बैच बनानी है। तो अब आप भाई पहली बार बना रहे हो, आपको आते नहीं है, तो आप वहाँ ट्राई करोगे क्या कि सबसे पहले आप क्या करोगे, चेक करोगे अपने आप को कम अमाउंट की, यानी कि मान लो पचास सौ या फिर मैक्सिमम पाँच सौ तक टैबलेट आप बना के चेक करोगे कि आप सही बना पा रहे हो कि नहीं बना पा रहे हो। और आप क्या करोगे, एक छोटा बैच, यानी कि मान लो ये दस हज़ार का एक बड़ा बैच है भाई, दस हज़ार टैबलेट ज़्यादा होती हैं और ये पचास सौ टैबलेट बहुत ही कम बैच है। तो आपने क्या किया कि दस, इसकी जगह आपने पहले क्या किया, पचास सौ टैबलेट का एक छोटा सा बैच बनाया और उसमें आपने टैबलेट सारी की सारी बना कर देखी और उसके बाद आपने उसको पूरा चेक किया, चेक किया, सारा कुछ इवेल्युएट वगैरह करके देख लिया। अगर आपकी यहाँ पर टैबलेट सही बन जाती है, आपकी ठीक ठाक बन जाती है, then आप नेक्स्ट ट्राई करोगे इस दस हज़ार बैच के लिए। और अगर यहाँ पर आपकी कोई भी कमी निकलती है तो फिर आप यहाँ पर जो है बड़ी वाली यानी कि दस हज़ार टैबलेट्स को नहीं बनाओगे। तो इससे क्या होगा कि अगर लेट करो आप पे गलत भी बन जाती है तो आपका जो नुकसान है वो आपका कम होगा, यानी कि आपका पचास सौ टैबलेट का ही नुकसान होगा। अब बहुत लोगों के मन में क्वेश्चन आता होगा, सर क्या पता कि यहाँ पर तो ठीक हो जाएगा मामला, लेकिन यहाँ पर जब दस हज़ार बनाया तो खराब हो जाए। तो इसीलिए क्या होता है कि जो स्केल अप टेक्निक है ना, वहाँ पर जो हमारे ये पचास सौ बनते हैं तो यहाँ पर हमारा एक फॉर्मूला निकल के आता है, एक हमारा प्रोसीजर निकल के आता है और एक तरह से हमको एक पूरा का पूरा रेशियो मिल जाता है। और उसी रेशियो को हम क्या करते हैं, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं और उस बड़े रेशियो के जरिए हम क्या करते हैं, इसको बनाते हैं। यानी कि इसमें हम पॉसिबल जितनी भी प्रॉब्लम हो सकती हैं, जो भी सारे कुछ हो सकते हैं लोगों के मन में जो भी ख्याल आते हैं, सारा कुछ यहाँ पे जो है क्लियर आउट किया जाता है, एकदम फिगर आउट किया जाता है। उसके बाद जैन जो है वो चीज़ हमारी बड़े स्केल पर की जाती है। तो यही हमारी पूरी टेक्निक होती है pilot plant scale up technique. Pilot plant हमारी पूरी टेक्निक है और स्केल अप का मतलब है कि इसको हम क्या करेंगे, यहाँ बड़े फॉर्म में करके अपनी दस हज़ार टैबलेट्स को बनाएंगे। इसको आप रियल लाइफ में किसी भी एग्जाम्पल से ले सकते हो।
जैसे एक कॉमन एग्जांपल लेते हो, जब गोलगप्पे खाने जाते हैं तो क्या कहते हैं, भाई पहले पानी चेक करा, अगर आपको पानी अच्छा लग जाता है then आप कहते हो कि ठीक है भाई गोलगप्पे खिलाओ। तो छोटी मोटी चीज़ है कि भाई कोई भी बड़ा काम करते हो तो आप पहले छोटी से छोटी चीज़ को क्या करते हो, चेक करते हो, वही हमारे इसमें होनी होती है, ठीक है। तो आप यहाँ पायलट में समझ गए होगे, बाकी इसकी पुरानी वीडियोस आप देख सकते हो पार्ट वन पार्ट टू, वहाँ पर आपको सब क्लियर आउट होता है। अब हमको यहाँ समझना है step involve in scale up, कि अगर हमने यहाँ पे कोई भी चीज़ को बड़ा करना है, स्केल अप करना है, तो उसके लिए हमको कौन कौन से स्टेप यहाँ पे लगाने पड़ेंगे, ठीक है। तो एक तरह से आपको ये भी मैंने बता दिया जो पुरानी वीडियोस की, एक तरह से हम जो यहाँ पे जैसे हमने रेशियो फॉर्मूला ये सब जो डेवलप किया ना, ये एक तरह से हमारा प्रोटोटाइप बन जाएगा। अब प्रोटोटाइप का मतलब क्या है कि अब इसी प्रोटोटाइप यानी कि इन सब चीज़ों को देख के क्या करेंगे हम, इसको स्केल अप यानी कि बड़े फॉर्म में डेवलप करेंगे। तो वही है कि स्केल अप में हम क्या कर रहे हैं, अपना एक पूरा प्रोटोटाइप बन जाता है और उसी का यूज़ करके हम then अपनी चीज़ों को स्केल अप करते हैं। तो सबसे पहला जो स्टेप हमारा इसमें वो क्या आता है कि डिफाइन प्रोडक्ट इकोनॉमिक्स, यानी कि अगर मान लो कि लेट करो एग्जाम्पल के लिए आप कंपनी को और आपको यही एग्जाम्पल दिया गया कि दस हज़ार टैबलेट्स बनानी है और आपको स्टार्टिंग में पचास सौ बनानी है। तो सबसे पहले जो हम कोई भी पायलट बनाने स्केल अप टेक्निक करते हैं या कुछ भी हम प्रोडक्शन करेंगे, सबसे पहले हम डिफाइन करते हैं प्रोडक्ट इकोनॉमिक्स। प्रोडक्ट इकोनॉमिक्स का मतलब क्या है कि बजट उसका सेटअप करते हैं। अब बजट आपको पता है और इसको बजट को डिफाइन कैसे करेंगे, ये हम दो चीज़ों पे बेस करेंगे। अब एग्जांपल ले लो कि मान लो आपको ये मार्कर आपने बनाया, अब आपको ये मार्कर मार्केट में बेचना है, तो आप कैसे डिसाइड करोगे कि ये कितने रुपए का होना चाहिए और इसमें कितनी लागत लगाएं, मतलब हम कितनी इसमें रुपए लगाएं, इन्वेस्ट कितने करें, ये सब आप डिफाइन कैसे करोगे दो चीज़ों के बेस पे। पहला हमारा होता है प्रोजेक्टेड मार्केट साइज। अब मार्केट साइज का मतलब है, लेट करो कोई भी चीज़ हमारी ऐसी है जो मार्केट में बहुत ज़्यादा बिकती है, बहुत ज़्यादा, और उसमें लागत भी ज़्यादा नहीं है, तो ऑब्वियसली बात है कि मार्केट में उसके प्राइस कम होंगे। सिंपल सी बात है, जैसे पेंसिल आपको हर तरह मिल जाती है भाई, कहीं भी देख लो, छोटी से छोटी दुकान पे मिल जाएगी, तो इसके प्राइस ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा होते हैं, तो उस पर डिपेंड करता है। दूसरा होता है कंपिटिटिव सेलिंग। कंपिटिटिव सेलिंग मतलब क्या है कि मान लो अगर ये पेन है और हर कोई इस पेन को दस रुपये में बेच रहा है, तो अगर आप अपनी कोई पेन लेकर आते हो और अगर वो इससे अच्छी नहीं है तो आप इसको पंद्रह में नहीं बेच सकते भाई, सीधे आएगी वहाँ तो दस रुपये की मिल रही है, आप क्यों पंद्रह की दे रहे हो। तो इसी तरह यानी कि कंपिटिटिव सेलिंग मतलब होता है कि आपने इधर उधर देखा हर तरफ और हर तरफ से मैनेज करके कंपैरिजन करके आपने अपनी चीज़ के प्राइस को सेट किया है। यही है कि हर तरफ अगर बर्गर दस बीस रुपये का मिलता है तो वहाँ भी ऐसे ही मिलेगा, ठीक है। गोलगप्पे कोई दस के छः दे रहा है और वहीं पर कोई दस के पाँच देगा ना, तो तुरंत लड़ने लग जाते हैं कि भाई वहाँ तो छः दे रहे हैं, आप क्यों पाँच दे रहे हो। तो इसी तरह से सारी जो है सेलिंग और ये सारी चीज़ें हमारी डिफाइन होती हैं। तो सबसे पहले स्टेप में हम तैयार करते हैं अपना बजट, जो भी हमको बनाना है उसका बजट कितना रहेगा, यानी कि कितने रुपये हमको लगाने हैं, कितने रुपये का हम वो बेचेंगे और कितना हमको उसमें प्रॉफिट हो सकता है, मार्जिन कितना बनेगा, ये सारी बात हम इसमें करते हैं। देन सेकंड होता है कि सब हमने कर लिया, अब हमको करना है conduct laboratory studies and scale up planning at the same time. अब आपने जब यहाँ पे पूरा बजट डिसाइड कर लिया, अब आपको यहाँ पे लैब के अंदर बैठ के स्टडी करनी है, यानी कि पूरा पता लगाना है कि क्या क्या चीज़ें, मतलब जो हम टैबलेट बनाने वाले हैं उसमें क्या क्या चीज़ें हमारी लगेंगी, कितनी लगेंगी, कैसे लगेंगी और उसको हम बड़ा कैसे करेंगे, स्केल अप कैसे करेंगे, ये सारी चीज़ आपको हुआ है उसी टाइम लैब में बैठ के सारा कुछ करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया मेन यहाँ पर कि आपने यहाँ पर पूरा बजट तैयार हो गया, यहाँ पर आपने पूरा लैब के अंदर प्रोड्यूस कर लिया एक तरह से कैसे क्या करना सारा कुछ हो गया। अब जो लैब के अंदर कर रहे हो इसी के अंदर का एक आगे स्टेप है यहाँ थर्ड स्टेप, जिसमें क्या है define key rate controlling step.
अब आप लोगों ने बहुत जगह ये वाला वर्ड देखा होगा, रेट कंट्रोलिंग। रेट कंट्रोलिंग क्या होता है? तो सिंपल की मानो कि मान लो यहाँ पे ये टैबलेट है और ये टैबलेट आप इस तरह बना रहे हो, समझ लो एग्जांपल के लिए बना रहे हो, तो इसमें स्टेप चल रहे हैं हमारा। मान लो ये पहला स्टेप है, ये दूसरा स्टेप है, ये तीसरा स्टेप है, वही सिंपल सी बात है। तो क्या होता है कि मान लो एक आध ऐसा स्टेप आया, यहाँ पे आपकी जो प्रोसेस है, जो टैबलेट बन रही थी वो हमारी स्लो हो गई, यानी कि कम हो गई। अब जैसे एग्जाम्पल ये समझो, आप यहाँ से वही कहीं जा रहे हो, आप अपने घर से अपने किसी के घर पर जा रहे हो, मान लो मिलने जा रहे हो, तो ये रोड है हमारा। अब मान लो यहाँ पर फास्ट चलाई, खाली रोड था, यहाँ आपने फास्ट चलाई, खाली रोड था, लेकिन इस जगह क्या था, थोड़े बहुत गड्ढे थे और यहाँ पे ट्रैफिक भी ज़्यादा हो गया, भाई गड्ढे होंगे तो ट्रैफिक हो गया, तो यहाँ पर क्या हो गया, आपकी स्पीड बाइक की बहुत स्लो हो गई। तो एक तरह से बोल सकते हैं कि ये वाला जो हमारा स्टेप था ये हमारा रेट लिमिटिंग स्टेप हो गया, यानी कि यहाँ पर हमारी चीज़ क्या हो रही है, कम हो रही है। सेम होता है कि जब हम कोई भी टैबलेट अपनी बना रहे हैं, कुछ भी बना रहे हैं, तो उसमें बहुत सारे स्टेप होते हैं, जो आप स्टेप आगे भी पढ़ोगे कि पहले हम ये सब आप आगे पढ़ोगे, तो उसमें हमको वो स्टेप को ढूंढना होता है जिस स्टेप में हमको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आने वाली है बनाने के लिए। तो उसी को हम बोलते हैं कि रेट कंट्रोलिंग स्टेप, यानी कि वो ऐसा स्टेप है जहाँ पे हमारी जो मैन्युफैक्चरिंग है, प्रोसेसिंग है टैबलेट्स की, वो हमारी स्लो हो सकती है। तो उस स्टेप को हम यहाँ पर ढूंढते हैं और उसके बाद उसमें कैसे हम सुधार कर सकते हैं वो चीज़ हम यहाँ जानते हैं। तो वो आपने यहाँ पे की रेट कंट्रोलिंग स्टेप को देख लिया, इसका मतलब आपको आगे समझ आएगा। अब एग्जाम्पल के लिए क्रिटिकल या फिर टफ स्टेप बोल सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए सब्जी वगैरह अगर कोई घर पे बनाता होगा तो वहाँ पर जो सबसे टफ है वो है मसाले कितने डालें और तड़का कैसे लगाएं, मतलब छौंका वगैरह भी बोलते हैं, तो वो हम कैसे फ्राई कैसे करें, तो वो है मसाले डालना और वो हमारी मेन चीज़ है। वो अगर कोई करते तो भाई सब्जी फर्स्ट क्लास बन जाती है। तो इसी तरह हमको क्या है कि रेट कंट्रोलिंग स्टेप के बारे में यहाँ पता करना होता है। उसके बाद हमको क्या करना है, अब यहाँ हमको करना है प्रीलिमिनरी लार्जर देन लेबोरेटरी, यानी कि लैब से, लैब में आपने स्टडी कर ली, अब लैब से थोड़ा सा बड़ा स्केल पे यानी कि इंटरमीडिएट स्केल पे आपको इक्विपमेंट के साथ स्टडी करनी है। और इक्विपमेंट में आपको वो जो आपका स्टेप था ना रेट कंट्रोलिंग वाला, उस स्टेप के बारे में भी आपको अच्छे से पढ़ना है। रीज़न क्या है, यही वो स्टेप था जो आपके प्रोसेस को कम कर सकता है, टैबलेट्स को बनने की प्रोसेस को कम कर सकता है। तो अगर आप उस स्टेप की यहाँ पर बार बार प्रैक्टिस कर लोगे, एक तरह से जो pilot plant स्केलअप है उसमें आप क्या कर रहे हो, प्रैक्टिस ही कर रहे हो भाई। अगर ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पे आपने पचास सौ टैबलेट बना के प्रैक्टिस ही की ना कि मैं टैबलेट सही बना सकता हूँ, उसके बाद आप यहाँ दस हज़ार टैबलेट बना रहे हो, तो यहाँ पर आपका जो रेट कंट्रोलिंग स्टेप है जो आपकी प्रोसेस को स्लो कर सकता है, उसको आप क्या करोगे, यहाँ पे प्रैक्टिस करोगे इंटरमीडिएट लेवल स्केल पे, और यहाँ पे करने के बाद आपका जब एकदम फर्स्ट हो जाएगा तो आप नेक्स्ट चीज़ पे यहाँ पे चले जाओगे। तो वही है इस वाले स्टेप का, यहाँ हम प्रीलिमिनरी स्टडी करते हैं अपने इक्विपमेंट की, और इक्विपमेंट में वो स्टेप हमारा जरूर होना चाहिए जो क्या है रेट कंट्रोलिंग स्टेप है, वो हो गया, जिससे हमारी उस स्टेप की प्रैक्टिस हो जाएगी और नेक्स्ट टाइम हमको उस स्टेप में प्रॉब्लम नहीं होगी। सिंपल सी बात है। देन हमारे यहाँ पे क्या आएगा कि अब जब सारा कुछ हो जाएगा, देन हम जो हमारा pilot plant है उसको क्या करेंगे, डिज़ाइन करेंगे और कंस्ट्रक्ट करेंगे, यानी कि अब हम उसको बना रहे हैं। और बनाने के साथ हमारे ये है कि उसमें क्या क्या होना चाहिए, उसमें हमारा इन्वायरमेंटल कंट्रोल होना चाहिए, साफ सफाई होनी चाहिए, सैनिटाइजेशन होनी चाहिए, पैकेजिंग की व्यवस्था होनी चाहिए भाई, प्रॉपर हैंडलिंग होनी चाहिए, हमारी बेस्ट मटेरियल की होनी चाहिए।
और साथ ही साथ हमारे जो रेगुलेटरी डिपार्टमेंट होते हैं, यानी कि जो गवर्नमेंट है, वो हर चीज़ के लिए रूल्स रेगुलेशन डिसाइड करते हैं। तो उनको हम क्या करें, फुलफिल करें। तब हम क्या कर सकते हैं, अपने pilot plant को यहाँ ओपन करेंगे। क्या क्या सिंपल सी बात है कि हमारी प्रोसेस और जो एनवायरनमेंट कंट्रोल हो, क्लीनिंग हो, साफ सफाई हो, सैनिटाइजेशन हो, वेस्ट की पूरी व्यवस्था हो और जो गवर्नमेंट के रूल्स है उनको वो फॉलो करता हो। तो सिंपल ये चीज़ हमारी यहाँ पर आप समझ गए होंगे। अब यहाँ पर लास्ट स्टेप आता है कि जब सारा कुछ आपका हो गया, फर्स्ट क्लास हो गया, pilot plant भी बन गया, अब आप यहाँ पे करोगे इवेल्युएट। अब इवेल्युएट मतलब क्या है, एक तरह से वही क्वालिटी कंट्रोल, क्वालिटी एनालिसिस वाला काम है कि अब यहाँ पर आप एक एक स्टेप को चेक करोगे, आप प्रोडक्ट को भी चेक करोगे जो आपने pilot plant में बनाया है और उसमें जो प्रोसेस थी, क्योंकि हम यहाँ पर मेन क्या कर रहे थे, पचास सौ टैबलेट बनेगी वो तो इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन साथ में जो हमको यहाँ फॉर्मूला मिला है, जो प्रोसीजर मिला है, जो रेशियो मिला है, वो भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इवेल्युएट करेंगे अपने प्रोडक्ट को जो हमने पचास सौ टैबलेट बनाई उनको, और साथ में प्रोसेस को, जिस प्रोसेस से हमने ये बनाई कि वो एक्चुअल में ठीक है या नहीं है। और साथ में इसमें हम क्या करेंगे, इकोनॉमिक्स भी देखेंगे कि बजट जो हमने डिसाइड किया था उसी पे बन रहा है कि नहीं बन रहा है, कोई करेक्शन वगैरह तो नहीं करना है, ये सारी चीज़ें। और जब ये सब हम इवेल्युएट कर लेंगे then उसके बाद हम यहाँ पर डिसीजन लेंगे कि जो हमारे ये पचास सौ टैबलेट के बाद जो हमको यहाँ रिजल्ट मिला है, इससे हमको ये दस हज़ार टैबलेट बनानी चाहिए या नहीं बनानी चाहिए। मतलब सिंपल है कि whether or not to proceed with a full scale plant development, यानी कि आगे हम इसमें बढ़ें या ना बढ़ें, ये हम क्या करेंगे इसके बाद डिसाइड करेंगे। तो ये हमारे कुछ स्टेप थे जिनसे हम डिसाइड कर रहे थे फाइनली कि मतलब कैसे हम किस चीज़ को स्केल अप करेंगे, और ये जनरल थे जो मैंने यहाँ टैबलेट का एग्जांपल लेके आप लोगों को समझा दिया। तो I hope आप लोगों को ये पूरे स्टेप समझ आ गए होंगे। अब एग्जाम वगैरह में आते हैं तो आप इनको लेकर आ सकते हो। अब हम यहाँ पर समझते हैं अपना नेक्स्ट टॉपिक क्या है यहाँ पर, pilot plant scale up consideration for solid, यानी कि अब हमको सॉलिड के लिए यहाँ पर चीज़ें देखनी है। और एक वर्ड आपने यहाँ देखा होगा वो है कंसिडरेशन, यानी कि स्टेप आप समझ गए कि इस तरह हमको ये पूरा करना है। अब हमको मेन समझना है सॉलिड के लिए क्या होगा। तो सॉलिड से यहाँ पे हमारी सॉलिड डोजेस फॉर्म की बात हो रही है, और सॉलिड डोजेस फॉर्म में बात हमारी मेनली किसकी होती है, टैबलेट और कैप्सूल की होती है। अब टैबलेट का मैंने एग्जाम्पल अभी लिया था तो उसी को बेस करके मैं आपको यहाँ पे ईजिली जो है समझा सकता हूँ, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखा जाए तो जो मेन एम हमारा था pilot plant का, वो ये था कि जो भी हमारी न्यूली फॉर्म हो रही हैं टैबलेट्स या हम बोल सकते हैं सॉलिड डोजेस फॉर्म, वो हमारी एफिशिएंट हो, इकोनॉमिकल हो और रेगुलरली रिप्रोड्यूसिबल हो। यानी कि अब मैं सिंपल अगर आपको बताऊं, एफिशिएंट भाई सिंपल सी बात है कि अगर ये हमारी पचास सौ टैबलेट या जो भी दस हज़ार टैबलेट बने, अगर ये किसी को ठीक ही ना करें, अपना इफेक्ट ही ना शो करें, तो कोई मतलब ही नहीं है। तो भाई एफिशिएंट होनी चाहिए, मतलब इनका अच्छा असर देखने को मिलना चाहिए। दूसरा इकोनॉमिकल है, जो मैं बार बार बोल रहा था कि बजट सेट करना है और बजट के हिसाब से ही होनी चाहिए, ज़्यादा महंगी ना बनना है कि भाई बजट ही ना लिख रहे। अब मान लो कि मार्केट में भाई पैरासीटामोल की मान लो अभी कीमत एक रुपये की एक टैबलेट वगैरह पड़ रही है, या मान लो दो रुपये की एक पड़ रही है। अब आपने उसमें इतना बजट कर दिया कि आपकी तीन चार रुपये की एक टैबलेट पड़ रही, तो आप बेच ही नहीं सकते हो, और जब बेचोगे नहीं तो भाई आपका बजट ही नहीं निकलेगा, तो कोई मतलब ही नहीं है। इसलिए इकोनॉमिकल होना भी बहुत ज़रूरी है। थर्ड है रेगुलरली रिप्रोड्यूसल, मतलब सिंपल क्या है कि आप इससे इस तरह का फॉर्मूला बनाओ कि आप लगातार प्रोड्यूस कर सको। आपने मान लो यहाँ पचास सौ टैबलेट बना के फॉर्मूला बन गया, लेकिन उसके साथ आपकी यहाँ आगे की हज़ार टैबलेट तो बन गई, लेकिन बाकी की ठीक नहीं बन रही है, तो भी नुकसान है ना। तो यहाँ पर लगातार हमने जितना मतलब बैच हो उतने बैच की हमारी लगातार पूरी की पूरी टैबलेट बनती जाए और रेगुलर बनती जाए, क्योंकि एक बार जो जैसे टैबलेट है पैरासीटामोल की फिक्स हो गई है पाँच सौ एम जी, छः सौ पचास एम जी, वो जो इफेक्ट तब दे रही थी ना, वही टैबलेट जो आज बनकर आएगी ना वैसा ही इफेक्ट आज भी देगी।
अगर इफेक्ट बदल गया भाई वही है, क्वालिटी अगर बदल गई बंदे की किसी भी चीज़ की कंपनी की तो वो बंद हो जाती है। इसीलिए हमारे क्वालिटी मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। तो वही है कि जो हमारी प्रोडक्शन है वो हमारी रेगुलर हो या हम बोल सकते हैं कंटिन्यूस हो, ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है इस pilot plant का काम। तो यहाँ पर आप तीन चार काम समझ गए, एफिशिएंट, क्वालिटी अच्छी मतलब इफेक्ट अच्छा दिखाए, इकोनॉमिकल रुपये में बराबर हो, और रेगुलर मतलब सबसे इंपॉर्टेंट है कि हमारी वो लगातार प्रोड्यूस कर सके हम उस वाले फॉर्मूले से pilot plant से बड़े स्केल पे। तो ये चीज़ें आप यहाँ पर समझ गए होंगे। उसके बाद जो हमारे pilot plant जो हम बनाते हैं यहाँ पर सॉलिड के लिए, उसका मेन ये होना चाहिए कि वो pilot plant को हम मेंटेन कर सकें और क्लीनलीनेस, साफ सफाई तो बहुत ही ज़रूरी है हमारे यहाँ पर हो गई। तीसरे नंबर पर जो pilot plant हम बनाते हैं वो मेनली हमारा अगर ग्राउंड फ्लोर पर हो तो काफ़ी ज़्यादा मतलब हमारे लिए हेल्प रहेगा डिलीवरी और ये करने के लिए। अब अगर आप लोगों को थोड़ा बहुत हो सकता है एक आध महान लोगों जिन्हें अब तक ये डाउट हो कि pilot plant एक्चुअल में है क्या, तो जैसे मान लो सिंपल आपकी अगर ये कंपनी है तो यहाँ पर एक छोटी सी हमारी लैब है, तो उसी के अंदर pilot plant एक पूरा हमारा मॉडल सा तैयार हो जाता है, जिसके अंदर हम क्या करते हैं कि अपना जो भी मैंने बताया ये पचास सौ टैबलेट्स को बनाते हैं और जब वो पूरी बन जाती है then इसके बाद हमारी जो बड़ी वाली कंपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है उसमें जाके हम उस पचास सौ टैबलेट के बेस पे यहाँ दस हज़ार टैबलेट्स को अपने बनाएंगे। तो एक तरह से बोल सकते हैं कि हमारी एक लैब है या पूरा एक छोटा सा कमरा है जिसके अंदर हम बैठकर इस पूरे छोटी यूनिट को बना रहे हैं बैठकर। तो यही है एक तरह से pilot plant हमारा पूरा स्केल अप वाला, ठीक है। तो ये आप यहाँ समझ गए होंगे। बाकी जो भी pilot plant हमारा बनेगा तो वो जो मैंने आपको बताया कि रूम वगैरह में होगा तो उसमें हमारा क्या होना चाहिए, कॉन्टामिनेशन से फ्री होना चाहिए, यानी कि माइक्रोबियल ये सब फ्री होने चाहिए। कैसे होंगे तो उसके लिए कुछ बातें हैं कि हमारे फ्लोरोसेंट लाइटनिंग होनी चाहिए, प्रॉपर ड्रेनिंग फैसिलिटी होनी चाहिए और हाई डेंसिटी कंक्रीट कंक्रीट होनी चाहिए, यानी कि ठोस एकदम जगह वहाँ पे हो, नीचे एसी वगैरह होना चाहिए, ह्यूमिडिटी कंट्रोल होनी चाहिए और इनेमल सीमेंट की कंक्रीट फीस होनी चाहिए। तो ये सब बातें हैं जो आप रेगुलर समझ सकते हो क्या कैसे होनी चाहिए। अब हमको समझना है step involve in the formation of solid, यानी कि जब सॉलिड के लिए हम pilot plant करते हैं तो कौन कौन से स्टेप इन्वॉल्व होते हैं। तो अब आपको याद करनी है अपनी industrial pharmacy फर्स्ट। यहाँ पे आपने पढ़ा था टैबलेट्स को हम कैसे बनाते हैं। सिंपल सी बात है, सॉलिड यूनिट टैबलेट ही थी तो आप उसको कैसे बनाते हैं इस चीज़ के बारे में आपको स्टडी करनी है। तो थोड़ा बहुत आपको याद आ गया होगा। तो यहाँ पे स्टेप हम देखते हैं, पहले नंबर पर आता है हमारा मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम, जो मैं आगे आपको सब समझा दूंगा। Then second हमारा आता है मिक्सिंग, या इसको बोल सकते हैं ड्राई ब्लेंडिंग। थोड़े बहुत स्टेप अलग हो सकते हैं क्योंकि हमको यहाँ पढ़ना है जो pilot plant में कंसीडर करेंगे हम स्टेप, वो हमको यहाँ पे पढ़ना है, इसलिए थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता है। थर्ड हमारा ग्रेनुलेशन है जो आप पहले से जानते हो। फिर हमारा आता है यहाँ पे ड्राइंग आ जाता है। Then हमारे यहाँ पे आता है reduction of particle size, particle size को छोटा करना जो हम बोल सकते हैं ब्रेक डाउन, क्रशिंग बोल सकते हैं एक तरह से, हम क्रश जो करते हैं वहाँ पे वो बोल सकते हैं यहाँ। फिर हमारी अगेन ब्लेंडिंग आती है, ब्लेंडिंग को हम मिक्सिंग बोलते हैं, तो कंफ्यूज मत होना। Then हमारा आता है यहाँ ड्राई कंपेंसेशन या स्लगिंग बोल सकते हैं। Then आता है हमारा कंप्रेशन और फिर हमारी आती है कोटिंग या टैबलेट। अब हम एक एक करके सब स्टेप को समझेंगे और then हम आगे यहाँ पे सारा कुछ हो जाए क्लियर। तो सबसे पहला हमारा स्टेप आता है मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम। अब देखो आपको क्या करना है इस पूरे को समझने के लिए, ये समझो कि ये हमारी पूरी कंपनी है और आपको यही पचास सौ टैबलेट आपको यहाँ पे बनानी है, सिंपल सी बात है। तो सबसे पहले जब आप कोई भी टैबलेट बनाते हो तो उसके लिए आपको रॉ मटेरियल चाहिए, इंग्रीडियंट चाहिए, ये सारी चीज़ चाहिए। अब ये इसके इनको आप हैंडल कैसे करोगे, इस पूरे के लिए आपको क्या चाहिए, पूरा हैंडलिंग सिस्टम चाहिए। तो सिंपल सी बात है कि जो हमारा मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम है वो हमारा एक ऐसा सिस्टम है जो बेसिकली हमारे मटेरियल्स को हैंडल कर रहा है, यानी कि जो हमारे इंग्रीडियंट्स हो गए, हमारे रॉ मटेरियल हो गए, हमारा प्रोडक्ट बन गया है, पूरा फाइनल प्रोडक्ट हो गया, फिनिश्ड प्रोडक्ट हो गया, तो इन सबको हैंडल करने के लिए हमारे ये पूरा सिस्टम काम में आता है। अब इस सिस्टम में एक्चुअल में होता क्या है, तो ट्रांसफ़र होती है, डिलीवरी होती है और मटेरियल मिक्स वगैरह किए जाते हैं। कैसे होती है, तो सिंपल मान लो कि भाई आप बना रहे हो, आपके पास ये पूरा ओवन है और कुछ भी है, मान लो आपको यहाँ सामान जो है मिक्सिंग करनी है, आपको पाउडर दो मिलानी है, तो पाउडर दो मिलाने तो क्या करोगे, एक पाउडर यहाँ से डालोगे कि यहाँ डालोगे, तो ये भी एक तरह से हमारी क्या है, हैंडलिंग के अंदर आ जाता है। अब अगर ये हैंडलिंग छोटे स्केल पर है, यानी कि आप लैब वगैरह के अंदर कर रहे हो तो, तो आप अपने हाथों से कर लोगे। यही यहाँ पर लगा है कि on laboratory scale material can be handle through scooping, dumping and pouring by hand, यानी कि हाथ के द्वारा स्कूप, स्कूपिंग मतलब सिंपल क्या होता है, जैसे चम्मच से हम इस तरह से हिलाते हैं ना कुछ चीज़ों को मिक्स करते हैं, वो हमारी स्कूपिंग हो गई, फिर डंपिंग हो गई, पलटना हो गया, फिर हमारी पोरिंग हो गई, डालना हो गया। तो ये स्टेप आप समझ गए जिनको आप हाथ से कर सकते हो लेबोरेटरी स्केल पे, यानी कि छोटी चीज़ पे। अब अगर लार्ज स्केल की बात करेंगे तो आप भाई इतने बड़े बड़े भगोने आप कैसे वहाँ करोगे, तो स्पेस पे क्या होगा कि यहाँ पर हमारी कुछ मशीन्स होती हैं जिनका यूज़ किया जाता है। जैसे हमारा आता है वैक्यूम लोडिंग सिस्टम, जो एक तरह से लोड करने का काम आएगा। फिर स्क्रू फीड सिस्टम, स्क्रू के द्वारा हम यहाँ पे फीड करते हैं अपने सामानों को डालते हैं, मतलब मटेरियल वगैरह को। फिर मीटर पंपिंग सिस्टम हो गई। उसके बाद कुछ हमारी मॉडर्न डिवाइसेस में चल रही जो हमारी है पोस्ट हॉइस्ट डिवाइसेस और डिवाइस फॉर लिफ्टिंग, मतलब उठाने के लिए आजकल बड़े बड़े हाइड्रो वगैरह ये भी कंपनियों में भी लग गए हैं। तो अगर आप चाहो और अच्छे से तो इन चीज़ों की आप इमेज वगैरह देख सकते हो गूगल पर डाल के, आपको सब अच्छे से समझ आ जाएगा। तो सिंपल इसमें इतना सा था कि यहाँ पर हमारे जो इसमें हम क्या करते हैं, अपने मटेरियल को हैंडल करते हैं, मिक्सिंग ये सब करना, ये सारी बातें हो गई। सेकंड हमारे इसमें स्टेप आता है ड्राई ब्लेंडिंग। तो ब्लेंडिंग को ही हम जो है मिक्सिंग नाम से जानते हैं। तो भाई सिंपल सी बात है, अब आपके पाउडर वगैरह ये हो गए तो आप उसको मिक्स भी करोगे अच्छे से। तो मिक्स यहाँ पर क्या लिखा गया है कि powder should be well blended to ensure good drug distribution, यानी कि अगर हमको अच्छी ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन चाहिए तो हमें मिक्सिंग एफिशिएंट चाहिए, काफ़ी अच्छी चाहिए। और सिंपल सी बात है भाई, मिक्सिंग अगर अच्छी नहीं होगी तो इंग्रीडियंट और ये हमारे जो रॉ मटेरियल हो गए, हमारे एक्सीपियंट हो गए, ये अगर आपस में अच्छे से मिलेंगे ही नहीं तो कहाँ से बनेगा ड्रग अच्छे से। तो वही है कि यहाँ पर well blended to ensure drug, यानी कि हमारी क्या होनी चाहिए, ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन के लिए हमारी अच्छी मिक्सिंग होनी चाहिए। अब यहाँ पर एक चीज़ है कि अगर अच्छी मिक्सिंग नहीं होती तो, तो improper blending can cause flow problem, भाई फ्लो प्रॉपर्टी हमारी गड़बड़ हो जाएगी। नॉन रिप्रोड्यूबल कंप्रेशन, जो हमारी कंप्रेस होकर बाद में टैबलेट बनेगी उसमें प्रॉब्लम होगी। और सबसे important no content uniformity, no content uniformity, यानी कि जो हमारा ड्रग है एक्चुअल में वो यूनिफॉर्म नहीं रहेगा। यानी कि मान लो आपके पास ये चार छः टैबलेट है, एक साथ ये टैबलेट है, ये टैबलेट है। अब इसमें मान लो सौ एम जी है, इसमें सिर्फ दो सौ एम जी है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये गड़बड़ हो गया। तो इन सब के लिए हमारी जो मिक्सिंग है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है और वो हमारी एफिशिएंट होनी चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ हमारी होनी चाहिए। उसके बाद यहाँ पर क्या कर सकते हैं हम कि अगर हमको चाहिए कि मिक्सिंग हमारी प्रॉपर हो तो यहाँ पर हम स्क्रीनिंग और मिलिंग इन चीज़ों की भी हेल्प ले सकते हैं। इसका मतलब क्या है कि मान लो हम अगर हमारे जो पार्टिकल्स है वो बराबर साइज़ के होंगे तो मिक्सिंग अच्छी होगी, तो हम स्क्रीनिंग यानी कि छान सकते हैं उसको, एक तरह से बोल सकते हैं फिल्टर करके हम उनको बराबर साइज़ के निकाल सकते हैं। और मिलिंग मतलब होता है क्रश करना, यानी कि मिलर से हम उसको क्या करते हैं, तोड़ के छोटे छोटे पार्ट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। आपको फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग की याद आ रही होगी जो आपने पहले पढ़ी थी, उसमें ये आपने कुछ इन चीज़ों के बारे में पढ़ा होगा। उसके बाद इसमें इक्विपमेंट की बात करें तो वही मैंने बताया, बी कॉन ब्लेंडर हो गया, डबल कॉन ब्लेंडर हो गया, जो मैंने पहले वीडियो बना चुका हूँ फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग में, वो बहुत अच्छी है, सारा कुछ आपको डेमो देकर बताया था, तो उन सब में हम इनका यूज़ कर सकते हैं। अब हमको कौन सी बात है जो याद रखनी है जब हम इस मिक्सिंग का यहाँ पे यूज़ करेंगे, तो पहले नंबर पे आती है ब्लेंडिंग टाइम, यानी कि टाइम आप कितना दे रहे हो उसको मिक्स करने के लिए, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। दूसरा आता है ब्लेंडर लोडिंग। जैसे एग्जाम्पल के लिए बता दूँ, डबल कॉल ब्लेंडर है या बी कॉन है, अगर आप इसको फुल भर दोगे ना पूरा तो भाई मिक्सिंग आपकी हो ही नहीं पाएगी अच्छे से। तो इनको हम क्या कर सकते हैं, सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट तक सिर्फ फिल करते हैं, जिससे हमारी मिक्सिंग बहुत अच्छी हो। तो वही हमारी कि लोडिंग आप कितनी कर रहे हो, लोड कितना कर रहे हो उसमें ड्रग, वो इंपॉर्टेंट है। टाइम भी कि कितनी देर तक आप मिक्स कर रहे हो, कम टाइम करोगे तब भी मिक्स नहीं होगा, और अगर ज़्यादा टाइम तक मिक्स करोगे तो पार्टिकल्स हमारे क्या होंगे, आपस में टकरा टकरा के बहुत छोटे हो जाएंगे। उसके बाद ब्लेंडर साइज, यानी कि आपने कितना बड़ा साइज़ ले रहे हो। मान लो आपको छोटी मिक्सिंग करनी है भाई लेबोरेटरी में, तो आप इनके छोटे वाले पार्ट्स को यूज़ करोगे, लेकिन अगर आपको बड़ी करनी है लार्ज अमाउंट में तो इनके कुछ बड़े फॉर्म भी आते हैं, उनको आप यूज़ करोगे। तो ये हमारे कुछ पॉइंट हैं जिनको आप कंसिडर करोगे जब मिक्सिंग करोगे तब। तो टू पॉइंट्स आप यहाँ समझ गए होंगे। तो हमारे यहाँ पर क्या होगा, हैंडलिंग हो गई, मिक्सिंग हो गई। अब हमारी आती है ग्रैनुलेशन। तो ग्रैनुलेशन में आप सिंपल जानते हो कि मान लो ये हमारा पाउडर है बहुत सारा, तो क्या होता है कि यहाँ पाउडर को हम ऐसे छोटे छोटे ग्रैन्यूल्स में कन्वर्ट करते हैं, छोटी छोटी गोली बोल सकते हैं हम, इनमें हम इसको क्या करते हैं, कन्वर्ट करते हैं। ये भी आप वैसे टैबलेट वाले में अच्छे से पढ़ चुके होंगे, अभी आप बस अच्छे से देख लो यहाँ पे। तो हमको क्या चाहिए, ग्रैनुलेशन भी अच्छी चाहिए। आप पहले भी जानते हो कि अगर ग्रैनुलेशन हमारी अच्छी नहीं होगी तो जो ग्रैन्यूल्स हमारे जो बाद में टैबलेट फॉर्म होती है ना, वो हमारी अच्छी फॉर्म नहीं होगी। तो अगर हमको टैबलेट्स अपनी अच्छी बनानी है तो हमको क्या करना पड़ेगा, ये ग्रैनुलेशन हमको काफ़ी ज़्यादा अच्छी करनी पड़ेगी। तो ग्रैनुलेशन की डेफिनेशन आप जानते हो कि छोटे छोटे पाउडर को हम क्या कर सकते हैं, कुछ लार्ज वन में कन्वर्ट करते हैं, उनको आपस में अटैच करके अधेयर करके, ठीक है। अब ये जरूरी क्यों है, क्योंकि ये हमारा क्या करेगा, यूनिफॉर्म ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन करेगा, यानी कि मिक्सिंग हमारी काफ़ी इंप्रूव हो जाएगी, क्योंकि ये पाउडर इतना अच्छे से मिक्स नहीं होगा, ये टैबलेट हमारी आपस में काफ़ी अच्छे से मिक्स हो जाएंगी, फ्लो प्रॉपर्टी हमारी बढ़ जाएगी इसकी। दूसरे नंबर पे मटेरियल की डेंसिटी बढ़ जाएगी हमारी अच्छी खासी, फिर फ्लो रेट हमारा बढ़ जाएगा जो मैंने आपको बता दिया, और यहाँ रेट यूनिफॉर्मिटी ये भी हमारी बढ़ जाएगी। फिर यहाँ पर क्या होगा, रिड्यूस डस्ट प्रोडक्शन, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आप बिल्कुल हमारा पाउडर होता है ना वो उड़ता बहुत है और बहुत नुकसान कर सकता है, नोज़ वगैरह से अंदर भी जा सकता है। तो जब ग्रैन्यूल्स बन जाते हैं हमारी छोटी छोटी गोली, तो हमारी डस्ट एकदम क्या हो जाती है, कम कम हो जाती है और अपीयरेंस वगैरह भी हमारी बढ़ जाती है और अच्छे लगते हैं देखने में, और मिक्सिंग वगैरह हम कर सकते हैं। तो ये हमारी चीज़ क्या होती है, इस ग्रैन्यूल्स के जरिए हो जाती है। अब इसके लिए दो मेथड आते हैं, एक आता है हमारा बेड ग्रैनुलेशन, एक आता है ड्राई ग्रैनुलेशन। तो मैं यहाँ इसको डिटेल्स में नहीं करूँगा, ये आप पहले से पढ़ चुके हो बहुत अच्छे से। आ, मैं कुछ मतलब बाद में बता दूँ, इसके लिए जो हमारे पूरे स्टेप है, आप चाहो तो मैं यहाँ इमेज ऐड कर दूँगा, आप देख सकते हो।
इन सबको मैं ऑलरेडी करा चुका हूँ आईपी फर्स्ट में, तो मैं यहाँ दोबारा नहीं करूँगा, बट सिंपल है, आप चाहो तो वहाँ देख सकते हो और इमेज में हो सकूँगा ऐड कर दूँगा यहाँ पे। बाकी अगर आपको याद होगा तो जो बेड ग्रेनुलेशन होती है इसमें हम मेनली क्या करते हैं, अपने बाइंडर का यूज़ करते हैं। ये दो डिफरेंस आप पढ़ लो। और जो ग्रेनुलेशन ड्राई होती है इसमें हम स्लगिंग प्रोसेस का यूज़ करते हैं। तो ये दो है जो मैं आगे थोड़ा बहुत आपको बता दूंगा, बस बाइंडर का यूज़ करते हैं ये आप यहाँ पे समझ लो। फिर हमारे यहाँ पे फोर्थ स्टेप आता है ड्राइंग का। तो अब जब हमारे ग्रेनुल्स वगैरह बन जाते हैं तो आपको पता है कि इसमें बाइंडर का यूज़ करते हैं तो थोड़ा सा मॉइस्चराइज हो जाता है, तो उस चीज़ को सुखाना भी यानी कि ड्राई करना भी बहुत ज़रूरी है, वरना आपको बताइए कि अगर मॉइस्चर ज़्यादा होगा तो भाई कॉन्टामिनेशन के चांस बढ़ जाएंगे और माइक्रोब्स वगैरह भी और माइक्रोब्स वगैरह भी हमारे काफ़ी आ सकते हैं, क्योंकि माइक्रोबियल कॉन्टामिनेशन हो जाते हैं भाई, जहाँ पानी ज़्यादा वहाँ पे हमारे माइक्रोब्स ग्रोथ कर जाएंगे और नुकसान पहुँचा सकते हैं। तो उसके लिए ड्राइंग हमारे लिए बहुत ज़रूरी और काफ़ी एफिशिएंट चीज़ है। तो मोस्टली जो हमारा कन्वेंशनल मेथड जिसमें हम ड्राइंग करते हैं वो हमारा है हॉट एयर ओवन, इसी में हम मोस्टली यूज़ करते हैं। आप लोग इसके बारे में अच्छे से जानते भी होंगे। अब इसको कंसीडर क्या क्या करेंगे, जब हम हॉट एयर ओवन का यूज़ करेंगे तो एयर फ्लो कितना है ये हमको देखना है, टेम्परेचर कितना है हमारा ये हमको देखना है, और जो ग्रेनुलेशन हम करेंगे तो जो हमारे ग्रेनुल्स हैं वो हमारे किसी प्लेट पे इस तरह से रखे होते हैं, तो वो जो गीले हो जाते हैं, आपको बताया जब ग्रेनुल्स बनेंगे थोड़े से हमारे मॉइस्ट हो जाते हैं, तो वो जो हमारी प्लेट है उससे कितने ज़्यादा अटैच हैं, कितने डेप्थ, कितने चिपके हुए हैं, कितने अंदर है, ये चीज़ हमको देखनी है। क्योंकि अगर ज़्यादा डीप और अंदर होंगे तो आपको पता है कि जैसे मान लो आप कपड़े भी अगर आप फोल्ड करके रख देते हो तो जो अंदर वाला सबसे हिस्सा होगा ना वो हमारा अच्छे से सूखता नहीं है, ड्राई नहीं होगा। इसीलिए हमको यहाँ भी ये देखना है कि अगर कोई चीज़ हमारी ज़्यादा डीप है, अंदर है या ज़्यादा डेप्थ में है तो वो हिस्सा हमारा प्रॉपर सूख नहीं पाएगा अच्छे से, तो यही चीज़ हमारी कमी है, तो वो हमको यहाँ पर देख लेना है। यही इसीलिए हम बोलते हैं क्या क्या कंसीडर करना है, तो ये चीज़ कंसीडर करनी है। उसके अलावा हॉट एयर ओवन के अलावा हम यहाँ फ्लूडाइड बेड ड्रायर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें अगर हम देखेंगे तो भाई लोड कितना करना है ये चीज़ पे ध्यान देना है, एयर फ्लो हमारा जो ऊपर बात ध्यान दे रहे थे वही हमको यहाँ भी ध्यान देना है इसके लिए। तो ये आप यहाँ समझ गए ड्राइंग। अब हमारा आता है यहाँ पे फिफ्थ पॉइंट है रिडक्शन ऑफ पार्टिकल साइज। अब पार्टिकल साइज क्यों ज़रूरी है कि हमको पार्टिकल साइज जितना हमारा छोटा होगा और जितना यूनिफॉर्म होगा, यानी कि छोटा तो भाई पता है आपको स्मॉल होनी चाहिए, यूनिफॉर्म मतलब एक जैसे होने चाहिए, पार्टिकल साइज सेम, उतनी ही अच्छी हमारी क्वालिटी बढ़ेगी, परफॉर्मेंस होगी और वो मिक्स अच्छे होंगे हमारे और फ्लो प्रॉपर्टीज अच्छी होगी। तो यही सारी बातें हैं। अगर पार्टिकल साइज इंप्रॉपर है तो वेट वेरिएशन हो सकता है भाई, किसी टैबलेट में अलग अलग हो सकते हैं और फ्लो प्रॉपर्टी में हमारी प्रॉब्लम हो सकती है। इक्विपमेंट कौन कौन से यूज़ करेंगे अब इसमें, तो हमारा यहाँ पर हो गया ऑक्सीलेटिंग ग्रेनुलेटर्स हो गया, ये ग्रेनुल्स वगैरह को छोटा करता है। फिर हैमर मिल आप जानते ही हो भाई, वो का बिल्कुल पीस देता है, छोटे छोटे कर देता है। मैकेनिकल सीविंग हो गया डिवाइस और स्क्रीन डिवाइस हो गए। तो एक तरह से ये पार्टिकल्स को छोटा करेगा, क्रश करेगा और इसके बाद भी हमारे जो ग्रेनुल्स वगैरह यहाँ पे बनते हैं। तो ये सिंपल था हमारा यहाँ स्टेप था। फिर हमारी आती है ब्लेंडिंग। ये अगेन क्यों आ रही है, क्योंकि आपको अगर याद हो जब आप टैबलेट बनाते हो तो ल्यूब्रिकेंट आप थोड़ा सा पहले डालते हो एक्सीपिएंट के साथ में और ल्यूब्रिकेंट बाद में आप डालते हो। ल्यूब्रिकेंट क्या करेगा, जैसे बहुत ज़्यादा जब वो हो जाते हैं ग्रेनुल्स वगैरह ये बन जाते हैं तो ल्यूब्रिकेंट हमारे क्या करते हैं, एक तरह से फ्रिक्शन कम करेंगे कि चीज़ें हमारी चिपके ना कहीं पर, कोई भी जैसे डिवाइस से कहीं मूव करेगी तो वहाँ पे अटैच ना हो, एक तरह से हमारे मूविंग प्रॉपर्टी को बढ़ाते हैं, चिकना सतह हम बोल सकते हैं कि बहुत ज़्यादा क्या कर देते हैं, चिकना कर देते हैं उस जगह को। तो इसके लिए हम ल्यूब्रिकेंट का यूज़ करते हैं। तो वो सेकंड टाइम जो हम ब्लेंडिंग करेंगे, मिक्सिंग करेंगे, तब हम ल्यूब्रिकेंट को अपने ऐड करते हैं। और अगर कहीं पर हमारी जो मिक्सिंग अच्छे से नहीं हो पाई होगी तो वो फिर वहाँ पर अच्छे से मिक्सिंग हो जाती है। दोनों ही काम हमारे यहाँ पर हो जाते हैं। और पॉइंट कौन से कंसीडर करने हैं तो वो आप यहाँ देख सकते हो। जब भी ब्लेंडिंग करो उसका टाइम क्या होना चाहिए, वो कितनी देर के लिए, कैसे लोडिंग कितना करोगे वो, और साइज कितना करोगे वो, वो आप यहाँ पे कंसीडर कर सकते हो। फिर हमारी यहाँ पे आती है सेवन्थ पॉइंट है ड्राइंग वाला, ये ड्राई कंप्रेशन। इसमें क्या होता है, जैसे मैंने आपको बताया, देखो बैट के अंदर तो आप समझ गए कि यहाँ पर जो हमारा बैट वाला था इसमें आप वाइंडर का यूज़ करोगे और उसके बाद यहाँ ड्राइंग से आप उसको सुखा लोगे। लेकिन जो ड्राई था इसमें हम जो है स्लगिंग का यूज़ करते हैं, डायरेक्ट कंप्रेशन आगे बताऊंगा, स्लगिंग का यूज़ करते हैं। इसमें बेसिकली क्या होता है कि ड्राई है तो भाई हमारा पाउडर जो है वो आपस में चिपक नहीं पाता। अगर हमको टैबलेट बनानी है तो भाई आपस में पाउडर हमारा अटैच रहे अच्छे से। तो यहाँ पर क्या होता है कि हमारा जो पाउडर है ना अच्छे से, वो यहाँ से हम बड़े बड़े दो रोलर से पास कराते हैं और उससे क्या होगा, पाउडर हमारा जब भी आएगा तो हमारे कुछ इस तरह के बड़े बड़े क्या बन जाएंगे, पैलेट्स टाइप थोड़े बहुत बन जाते हैं, स्लग बोल सकते हैं हम, स्लग टाइप बन जाते हैं। और जब वो हमारे बन जाएंगे तो फिर क्या करेंगे, इसको हम पंचिंग मशीन में डाल के और फिर इससे हम टैबलेट अच्छे से बना सकते हैं। तो इसके लिए हम इस ड्राई कंप्रेशन का यूज़ करते हैं। और इसमें क्या होता है, मटेरियल हमारा कंप्रेस किया जाता है दो बड़े बड़े प्रेशर के द्वारा, दो बड़े रोलर के साथ। इसको हम रोलर कंप्रेशन भी बोल सकते हैं, ठीक है। बाकी ये हमारा यूज़ किया जाता है उन पार्टिकल्स के लिए जिनकी क्या होती है, वेरी लो डेंसिटी होती है और उन्हें हमें ज़रूरी है कि हम उसको पहले बल्क में करें क्योंकि वो रुकते ही नहीं है आपस में एक साथ। तो यहाँ पर रोलर से क्या करेंगे, हम उसको इस तरह से कंप्रेस कर करके थोड़ी सी बल्क फॉर्म में बना लेते हैं, then हम इससे अपनी जो है टैबलेट वगैरह बना सकते हैं। कुछ इसी तरह का हमारा होता है यहाँ पे स्लगिंग। तो स्लगिंग में हम लगभग जो प्रेशर अप्लाई करते हैं, यहाँ हमने 10 टन का अप्लाई किया इस रोलर से, यहाँ लगभग हम 15 टन का करेंगे। और ये भी एक प्रोसेस है, अगर आपको याद हो टैबलेट मैन्युफैक्चरिंग में तो आपने ये चीज़ पढ़ी थी, वही हमारा सेम यहाँ पे स्लगिंग है। यहाँ पे भी दो रोलर करेंगे और ऐसे हम पार्टिकल को डिवाइड कर, मटेरियल को निकालेंगे और हमारे इस तरह से थोड़े बन जाएंगे, स्लग टाइप बन जाएंगे। और उसको हम क्या करेंगे, अगेन स्क्रीन वगैरह करके और ग्रेनुल्स बना लेंगे और उसके बाद हम इसे टैबलेट वगैरह अपनी बना सकते हैं। लास्ट हमारा आपको पता है स्टेप क्या होता है, कंप्रेशन का होता है। तो ये मेन स्टेप है। इसमें हम क्या करते हैं कि जब हमारे ये जो भी ग्रैन्यूल्स बन गए, जो भी हमारे स्लग वगैरह कुछ भी बनते हैं, हमारी क्या होती है यहाँ पर इस तरह की कंप्रेशन मशीन होती है। इसमें लोअर पंच अपर पंच होते हैं। यहाँ पर हमारा जो मटेरियल है पूरे मशीन होती है, आप लोगों ने देखे होंगे इमेज वगैरह, मैंने इन I P first में तो अच्छे से कराया था, अब आपने लैब वगैरह भी देखी होगी और अगर लोगों ने ट्रेनिंग लगाई होगी वहाँ भी आपने देखा होगा। तो यहाँ पर हमारा पाउडर वगैरह पूरा भर जाता है, ये ऊपर से आके पंच करती है और इधर से ये हमारा रिलीज होकर पूरी इस तरह की टैबलेट हमारी यहाँ पर बन के बाहर निकल जाती है। तो ये हमारे होते हैं कंप्रेशन में मेन काम यहाँ पर होता है कंप्रेशन करना। अब यहाँ पर जो मेन टेस्ट हमारा आता है, क्योंकि हम तो भाई चेक कर रहे हैं, वो ये आता है कि जो भी हमने ये सारी चीज़ें बनाई हैं ये हमारे क्या हाई स्पीड टैबलेट प्रेस, जो हाई स्पीड से ये एकदम हमारे जाते हैं मशीनों में बड़ी बड़ी, उसको ये सह पाएंगे कि नहीं। भाई सिंपल सी बात है कि आप यहाँ पर पचास सौ टैबलेट्स का कर रहे थे तो वो आपने क्या किया होगा, एक हैंडमेड वाली जो मशीन होती है जो लैब वगैरह में आपकी प्रेजेंट होती है उससे की, लेकिन जो दस हज़ार टैबलेट्स बनेगा उसमें तो ऑटोमेटिक वाली है, हाई स्पीड वाली है, तो क्या उनको ये हमारी सह पाएंगे पाउडर ग्रैनुल्स की नहीं, वो चीज़ हम यहाँ पे क्या करते हैं चेक करते हैं अपने इस कंप्रेशन में।
और इसमें क्या क्या चीज़ें चेक करेंगे, filling of empty die cavity, जो हमारी ऑटोमेटिक डाई यहाँ पर है वो ऑटोमेटिक फिल होती रहेगी, टैबलेट निकलती रहेगी, ये चीज़ अच्छे से हो। प्री कंप्रेशन हो, यानी कि जो यहाँ पर आपने देखा ड्राई कंप्रेशन ये सब है, ये थोड़ा प्री कंप्रेशन में आ जाता है। और ग्रेनुल्स के हमारी कंप्रेशन है, वो सारी चीज़ें हमें यहाँ चेक करनी होती है। उसके बाद मेन आपको बताया ग्रेनुल्स से हम टैबलेट कंप्रेस करते हैं। उसके बाद जो कंसीडर करने पॉइंट वो क्या है, पहले नंबर पर हमारी होगी स्पीड होगी, फिर लोडिंग कैपेसिटी कितना हम फिल कर रहे हैं ये सारी होगी, और वही है कि कैपेसिटी क्या वो इस हाई स्पीड टैबलेट प्रेस को सह सकती है कि नहीं, और ज़्यादा टूट तो नहीं जाएगी टैबलेट अगर ज़्यादा बंधन हो गया, पाउडर में इतनी मतलब कैपेसिटी है कि नहीं है, कंप्रेशन है कि नहीं है, बाइंडर की ज़्यादा ज़रूरत तो नहीं है, ये सारी बातें हम जो है इस वाले में यहाँ पे चेकआउट कर लेते हैं जब भी हम फाइनल चीज़ बनाएंगे तो। उसके बाद एक और चीज़ होती है डायरेक्ट कंप्रेशन। इसमें क्या करते हैं, काम हमारे वही है कंप्रेस करके इसी तरह बनाए, लेकिन इसमें क्या करते हैं हम डायरेक्टली अपना एपीआई लेते हैं और उसको हम एक्सीपिएंट के साथ क्या करते हैं मिक्स कर देते हैं, और मिक्स करके डायरेक्टली हमने इस मशीन में डाला, पंचिंग मशीन में, और हमारी टैबलेट निकल के बाहर हो जाती है। तो ये थी हमारी डायरेक्ट कंप्रेशन वाली चीज़ आती है। तो ये चीज़ आप समझ गए होंगे कंप्रेशन में क्या होते हैं और कौन कौन से पॉइंट हमको कंसिडर करने हैं, उसकी स्पीड क्या होनी चाहिए, लोडिंग कैपेसिटी क्या होनी चाहिए, और क्या उसमें ये कैपेबिलिटी है कि वो हाई स्पीड टैबलेट प्रेस को सह सकती है कि नहीं। ये सब बातों को ध्यान देके आप यहाँ पर अपनी पचास सौ टैबलेट को दस हज़ार टैबलेट्स में कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद कुछ मशीन्स हमारी इसमें आती हैं, तो एक तो मैनुअल वाली होती है, आपको पता होगा, हैंडमेड आती होती है, फिर हाई रोटरी वाली होती है, फिर यहाँ कुछ एग्जांपल लिखी हैं, मल्टी रोटरी हो गया, सिंगल रोटरी हो गया, और लोअर पंच, ये सारी आप जानती हो। फिर हमारा नाइन्थ यहाँ पॉइंट आता है, लास्ट पॉइंट वो आता है टैबलेट कोटिंग। तो जब हमारी टैबलेट या जो भी बन जाती है उसका टेस्ट अगर ख़राब होता है या वो होता है और देखने में अच्छी नहीं होती, तो उसके लिए हम उसके ऊपर एक कोटिंग कर देते हैं कलर की, शुगर कोटिंग वगैरह, और जिससे उसका टेस्ट अच्छा हो जाता है और अपीयरेंस अच्छी हो जाती है। इक्विपमेंट मेनली हमारी शुगर कोटिंग है जो सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है, फिल्म कोटिंग वगैरह भी, ये सब आप पहले से पढ़ चुके हो, तो वही सारी चीज़ें हमारी यहाँ पे हैं। तो I hope आप लोगों को ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अब आज आपके यहाँ पे दो पॉइंट एकदम क्लियर हो चुके हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे अपने लिक्विड ओरल्स के लिए जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सेमी सॉलिड, इनके लिए हम थोड़ा थोड़ा देख लेंगे, ठीक है। आप ट्राई करेंगे आपकी एक या दो वीडियो में आपका ये पूरा टॉपिक या पूरी चैप्टर हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा। तो अब आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी मिलते हैं हम आपसे बहुत ज़्यादा नेक्स्ट वीडियो में। बाकी आपने जो बोला है ट्राई करेंगे लॉन्ग में सारा कुछ बना सकें, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, दोस्तों का शेयर कर देना। मिलते हैं आपसे बहुत ज़्यादा नेक्स्ट में। Thank you friend, take care, bye bye, जय हिंद दोस्तों।